राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी का स्वागत है। मैं पायल आज आपके लिए बहुत ही अच्छा वीडियो लेकर आई हूँ। इस वीडियो में अर्धनारीश्वर श्रृंगार मैं करूँगी और ये स्वरूप उन्होंने क्यों धारण करा था वो भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। अर्धनारीश्वर श्रृंगार में शिवजी भगवान अर्धनारीश्वर स्वरूप का अर्थ है कि आधी स्त्री और आधा पुरुष। शिव के इस अर्धनारीश्वर स्वरूप के आधे हिस्से में पुरुष रूपी शिव का वास है तो आधे हिस्से में स्त्री रूपी शिवा यानी शक्ति का वास है। और भगवान का ये रूप संकेत देता है कि स्त्री और पुरुष एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे माने जाते हैं। इन दोनों में से किसी भी एक के बिना सृष्टि की कल्पना नहीं की जा सकती है। महादेव जी का इस ये स्वरूप हमें ये संकेत देता है कि स्त्री और पुरुष दोनों समान हैं, कोई न किसी से कम है न किसी से ज़्यादा है। तो ये श्रृंगार हम करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने महादेव जी को उनकी आधी पोशाक पहनाई है और आधे में शिव शक्ति को ये स्वरूप में उनकी पोशाक पहनाई है। और यहाँ पर मैंने कमर में उनको रुद्राक्ष की माला आधे में पहनाई है और आधे में मैंने कमरबंद माता शक्ति को पहनाया है। तो यहाँ पर आधे में मैं हार पहना रही हूँ ग्लू टैक की मदद से, क्योंकि श्रृंगार करना बहुत ही नामुमकिन जैसा था, बहुत ही मुश्किल से श्रृंगार हुआ है, लेकिन भगवान ने बड़े प्रेम से ये श्रृंगार धारण करा है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। श्रृंगार करते करते मुझे दो तीन घंटे लग गए थे, लेकिन इनका श्रृंगार बहुत ही प्यारा हुआ है और मैंने बहुत छोटे छोटे क्लिप्स निकाल कर ये छोटा वीडियो बनाया है। बाकी श्रृंगार करते करते बहुत टाइम लग गया था। तो यहाँ पर लॉन्ग हार हमें पहनाना है, लेकिन लॉन्ग हार मैं कैसे पहनाऊं, यही सोचते हुए मैंने लॉन्ग हार को इस तरह से पहनाया है और आगा जो एक साइड बच जाता है उसे मैंने कमर पर इस तरह से घुमा दिया, जिससे वो कमर बंद के जैसा लगे। और श्रृंगार और ये मन में ये भी आपके ख्याल आया होगा कि ये स्वरूप शिवजी भगवान ने क्यों लिया। तो ब्रह्मा जी जब सृष्टि बना चुके थे तब उनके मन में ख्याल आया तो कि इस सृष्टि में सब कुछ जब ख़त्म हो जाएगा तो फिर से मुझे सर्जन करना पड़ेगा, ऐसे कैसे चलेगा। जब वो ब्रह्मा जी गए विष्णु भगवान जी के पास और महादेव जी के पास, तो विष्णु भगवान जी के अनुरोध करने पर शिव जी भगवान ने ये अर्धनारीश्वर स्वरूप लिया और ब्रह्मा जी को इसमें दर्शन दिए और उनसे कहा कि यही स्वरूप होगा। और उन्होंने अपनी इसमें से एक शक्ति निकालकर जो दक्ष के घर पर सती स्वरूप में उत्पन्न हुई और इसी तभी से सृष्टि का पालन इस तरह से हुआ।
और अलग-अलग ग्रंथ में अलग-अलग बातें भी बोली गई हैं, लेकिन जो मुझे जानकारी है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पर रुद्राक्ष की माला उनके गले में मैंने पहनाई है और महादेव जी के और माथे पर जो मैंने तिलक लगाया है वो मेरे पास था तो वो मैंने तिलक लगा दिया है आधे में, और आधे में माता को मैं बिंदी लगाऊंगी। और उनके जो अभयदान मुद्रा, मुद्रा है महादेव जी की, उनके इस हाथ में मैं ओम लगा दूंगी। और इस तरह से इन मैंने बहुत सोच सोच कर इनका श्रृंगार किया है। अब मैं उनके कानों में ये रुद्राक्ष के बाली लगा दूंगी और मैंने माता के कानों में डायमंड की इयररिंग्स पहनाई हैं और हाथों में डायमंड के कंगन पहनाए हैं और महादेव जी के हाथों में रुद्राक्ष के कंगन पहनाए हैं। तो एक साइड मैंने इस तरह से बाल रखे हैं और दूसरे साइड मैंने करली वाले जो बाल आते हैं जो महादेव जी पहनते हैं वो मैंने इसमें सर पर लगाए हैं। और इसके साथ ही अब हमें इस इनके जो बालों में जो मुझे ये अम्बोड़ा बनाना था, ये बनाना बहुत मुश्किल था। मैंने बहुत सोचकर एक चोटी ली सिंपल सी, भगवान जी के जो माता के हेयर स्टाइल करते हैं वो मैंने गोल गोल घुमाकर जो हेयर क्लिप होती है जुड़े वाली, उनको लगाकर मैंने इसको सेट किया है। और उसके बाद में भगवान जी के बालों को सजाने के लिए मैंने यहाँ पर रुद्राक्ष की माला को लेकर वही जूड़ा पिन लगा रही हूँ जिससे सेट हो जाए। यहाँ पर जूड़ा पिन मैं तिरछी लगा रही हूँ, आप ऐसा ना सोचें कि जूड़ा पिन भगवान जी के सर में लग रही होगी, नहीं, मैं तिरछी लगा रही हूँ जिससे उनको सर में न लगे। इसके बाद में मैं उनको मांग टीका लगाऊंगी माता को और माथा पट्टी भी पहनाऊंगी जिससे इनका माथे का श्रृंगार कंप्लीट हो जाए। और बहुत ही सुंदर सा श्रृंगार निखर कर आ रहा है, मैं जैसे देख रही हूँ बहुत ही प्यारा सा श्रृंगार हो रहा है। भगवान जी को जैसा श्रृंगार उनका करवाना था वैसा हो, हो रहा है। तो यहाँ पर मैं चंद्रिका लगा रही हूँ, तो यहाँ पर मुझे ओढ़नी ओढ़ानी है लाल कलर की, तो चंद्रिका मैं फिर से हटाऊंगी और फिर मैं ओढ़नी ओढ़ाऊंगी। माथे पर छोटी सी जगह खाली रह जा रही थी तो वहाँ पर मैंने छोटा सा ये गोल्डन कलर का माथे पर लगाया, जिससे बहुत ही छोटी सी जगह जो खाली खाली सी लग रही थी वो भर जा रही थी और बहुत ही सुंदर सा स्वरूप आया है। इसके बाद में भगवान महादेव जी की जो चांद था वो बच गया था, तो मैं चांद यहाँ पर लगाऊंगी और महादेव जी के माथे पे मैं गंगा विराजमान नहीं कर रही हूँ, क्योंकि इनका जब ये श्रृंगार, जब इन्होंने ये स्वरूप लिया था तब इनके माथे पे गंगा नहीं थी, इसलिए यहाँ पर गंगा माता का श्रृंगार नहीं हो रहा है। और डमरू मैंने हाथों में इनके विराजमान करा है। इसके बाद में मैं इनके हाथों में त्रिशूल अर्पण करूँगी। तो त्रिशूल मेरे पास दो है, एक बहुत बड़ा है जो माता रानी का है, माँ जगदम्बा माँ का त्रिशूल है, वो मैं लेकर आई हूँ। तो ये स्टैंड नहीं हो रहा था, कैसे मैं खड़ी करूँ वो वाली बात हो गई थी इसको, क्योंकि ये सहारे के बिना नहीं खड़ा होता है। और एक पा एक मेरे महादेव जी नर्मदेश्वर शिवलिंग है, उनका एक त्रिशूल है, तो वो मैंने त्रिशूल रखा है इनके पास में। तो इस तरह से <coughs> सॉरी इनका श्रृंगार कंप्लीट हुआ है और बहुत ही प्यारा सा श्रृंगार हुआ है, बहुत ही मन मोहक श्रृंगार हुआ है, बहुत ही मन को प्रसन्न करने वाला है। तो आपको ये श्रृंगार कैसा लग रहा है, इनका श्रृंगार कंप्लीट हो गया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा और ये जानकारी आपको कैसी लगी है मुझे ज़रूर से बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, फैमिली और फ्रेंड में वीडियो ज़रूर से शेयर करें। और आपको ये महादेव जी का और माता शक्ति का अर्धनारीश्वर श्रृंगार स्वरूप कैसा लगा है और ये जानकारी कैसी लगी है मुझे ज़रूर से बताएं। शिव शक्ति इसमें विराजमान है और बहुत ही प्यारा सा स्वरूप है। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय माता दी, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। इसी के साथ मैं बताना चाहती हूँ कि ये श्रृंगार मैंने शिवरात्रि वाले दिन ही किया था और शिवरात्रि वाले दिन ही ये श्रृंगार किया था। और श्रृंगार को फिर मैंने इनसे बहुत ही प्यारा सा श्रृंगार शिवरात्रि वाले दिन करने की कोशिश करी, बहुत ही प्यारा सा श्रृंगार हुआ है। जय माता दी।